हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम vocab की बात करते हैं Ekdum basic लेवल से, जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा वो भी vocab सीख सकते हैं। और हमारी क्लास डेली 5 पी एम पे होती है। और इसमें हम नया करते क्या है, तो इसमें हम नया करते हैं Mnemonics की मदद से हम याद करने की कोशिश करते हैं, और जिसके Mnemonics नहीं बन पाते तो उनको पिक्चर के हेल्प से याद कर लेते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे थंबनेल में ये पिक्चर्स हैं, कुछ Mnemonics हैं, जिसकी मदद से हम याद कर लेते हैं सारे vocab. और ये कंप्लीट क्लास है, vocab के साथ साथ हम ग्रामर के रूल्स भी डिस्कस करते हैं, और जो कि सरप्राइज होता है, और टेस्ट भी होती है इसमें कुछ क्वेश्चंस की जो पी वाई क्यू पे होती है, बेस्ट मोस्ट फ्रिक्वेंटली जो भी पी वाई क्यू होंगे उन पे होती है। और हमारी क्लास ज़्यादा लंबी नहीं होती है, 20 से 30 मिनट के अंदर की होती है, जिसमें आपको कंप्लीट पैकेज मिलता है english का। तो चलिए अपना क्लास को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं आज का पहला वर्ड। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है अधीर। अधीर मतलब होता है पालन करना, कंप्लाई, फॉलो, इसके सिनोनिम्स हैं। Antonyms की बात कर ले तो Antonyms हो जाएंगे रसिस्ट, डिफाई, डिसओबे। ठीक है, तो अधीर मतलब होता है पालन करना। अगर कोई भी रूल बना होगा तो रूल को क्या करेंगे, अधीर करेंगे। तो अगर आप इसको याद करना चाहते हो तो ये हेयर मतलब यहाँ होता है, और एड से लिख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट। और आप किसी को कह रहे हो कि यहाँ पे ये एडवर्टाइजमेंट लगाना है, बंदा तुरंत लगा देता है, मतलब कि वो आपकी बातों का पालन कर रहा है, आपका पालन कर रहा है, जो भी आप उसको ऑर्डर दे रहे हैं उसको पालन कर रहा है। तो एडहीर बोल सकते हैं। ऐड लगाओ यहाँ पे, तो वो लगा दे रहा है बंदा, मतलब कि पालन कर रहा है, कंप्लाई, फॉलो कर रहा है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट मतलब होता है सामंजस्य, मतलब कहीं भी बैलेंस हो जाना, एडेप्ट कर लेना, एकस्टम, एसिलिमेटाइजेशन, एसिलिमेटाइजेशन भी इसके सिनोनिम्स हो गए। और Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा मैल एडेप्टेशन। मैल जो होता है बैड के लिए होता है, समथिंग बैड निगेटिव के लिए होता है। एडेप्टेशन आपको पता ही है, एडेप्ट का हमने पिछले ही क्लास में पढ़ा है, एडेप्ट मतलब अनुकूल होना, प्रतिकूल होना। तो एडजस्टमेंट हमारे लाइफ में कंटिन्यूअस होते रहती है। आप ऐस-, इसको ऐसे ही याद कर सकते हो कि हमारा जो लाइफ है इसमें हमें हर मोड़ पे एडजस्टमेंट करना पड़ता है, हमें अडेप्ट होना पड़ता है। कुछ चेंजेज आएंगी तो एडजस्ट होना पड़ती है, सिलेबस चेंज होगा exam के तो हमें अपने आप को उस तरह से एडजस्ट करना पड़ता है। चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट है एडमोनिशन। एडमोनिशन मतलब होता है चेतावनी, इसको कह सकते हैं वार्निंग, रेप्रीमेंड, रिव्यू, क्रिटिसिज्म, रिप्रूफ, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। अगर हम बात कर लें Antonyms की तो Antonyms होगा कमेंडेशन, प्रेज। प्रेज मतलब होता है प्रशंसा करना। ठीक है, तो वार्निंग, एडमोनिशन मतलब होता है वार्निंग, किसी को चेतावनी देना। अगर कोई कुछ गलत हरकत कर रहा है तो उसको क्या कहते हैं, वार्न करते हैं, रेप्रीमेंड करते हैं, रिव्यू करते हैं। तो एडमोनिशन का, अ, कोई ऐसा बन नहीं पा रहा है Mnemonics, तो आप इसको फिगर से कर सकते हो। आप इस पिक्चर को ध्यान में रखोगे तो आपको याद हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं।
नेक्स्ट है एडुलेशन। एडुलेशन मतलब होता है चापलूसी, चापलूसी करना। फ्लैटरी, साइकोपैथ, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। अगर हम Antonyms की बात कर ले तो वो हो जाएगा डिफेम, सटायर, रिडिक्यूल। तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हो, अगर प-, कोई कपल है, पति पत्नी है, अगर पत्नी को कोई भी चीज़ चाहिए हो, कोई नेकलेस हो या कोई क्लॉथ चाहिए हो या शॉपिंग करना हो, तो क्या करती है, पति को मक्खन लगाती है, उसकी चापलूसी करती है। तो ऐसा कर सकते हैं, एडल्ट है, एडुलेशन से लिख सकते हैं, एडल्ट होंगे, कपल है तो एडल्ट होंगे, और कपल एडल्ट है, दो कपल है तो एक चापलूसी कर रहे हैं कि ताकि मुझे ड्रेस मिल जाए या फिर ज्वेलरी लेना हो ज्वेलरी मिल जाए। तो ऐसा करके आप इस इमेज से याद कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एडल्ट्रेटेड। एडल्ट्रेटेड मतलब होता है मिलावटी, कंटामिनेटेड, पॉल्यूटेड, मिक्स इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा ये प्योर होना चाहिए, ये प्योर और रिफाइंड, ठीक है, इसके सिनोनिम्स हो गए। आप एडल्ट्रेटेड को ऐसे याद कर सकते हैं, मिल्क देख रहे हो ये प्योर है, ये एडल्ट्रेटेड है मतलब मिलावटी है। अगर हम एडल्ट हो जाते हैं तो बहुत चीज़ें होती है जिसमें मिलावटी हो जाती है। जैसे कि पहले हम छोटे बच्चे होते हैं तो बहुत मासूम होते हैं, हम किसी को भी अगर ट्रीट करना हो तो एक जैसा करते हैं, लेकिन जब जैसे जैसे एडल्ट होते जाते हैं, ठीक है, तो हमारा व्यवहार बदल जाता है, हमें अच्छा बुरा सबका समझ हो जाता है। तो ऐसा कर सकते हो, एडल्ट लोग होते हैं तो उनमें थोड़ा सा सोच का मिलावट हो जाता है, ठीक है। तो ऐसा करके आप इसको याद कर सकते हैं, एडल्ट होते हैं तो कुछ मिलावट हो जाती है गुणों में, ठीक है, पक्षपात हो जाते हैं लोग। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का सेक्शन आ गया, जिसमें है अल्मा मैटर। अल्मा मैटर होता है जहाँ शिक्षा पाई वह संस्था, मतलब वो कॉलेज या स्कूल हो सकता है जहाँ से आप पास आउट हो चुके हो, तो उसको अल्मा मैटर कहते हैं। द स्कूल और college in which one has been educated, जहाँ पे आप पढ़ रहे थे और अब नहीं पढ़ रहे हैं, तो उसी को कहते हैं अल्मा मैटर। देख पा रहे होंगे ये लोग ग्रेजुएटेड हो गए हैं तो अब ये अल्मा मैटर होंगे उस कॉलेज के। चलिए Synonyms की बात कर ले तो इंस्टीट्यूशन होगा। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अल्पाइनिज्म, मतलब पर्वतारोहण, ठीक है, माउंटेन क्लाइंबिंग। अल्पाइन मतलब माउंटेन से ही रिलेटेड होता है, तो अल्पाइनिज्म मतलब होगा माउंटेन क्लाइंबिंग। देख पा रहे होंगे यहाँ पे माउंटेन क्लाइंब कर रहा है, तो ये तो बहुत ईजी है, आप इसको याद कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अल्टर। अल्टर मतलब होता है बलि देवी। A table or flat surface where offerings are made to a deity. किसी भी डाइटी हो, कोई भी गॉड हो, वहाँ पे एक टेबल रखा होता है या सरफेस होता है जिस पे हम लोग चढ़ावा चढ़ाते हैं। मंदिर में जाइएगा तो वहाँ पे भी रहता है चढ़ावा चढ़ाने के लिए। अगर चर्च में जाए तो वहाँ भी एक टेबल बना रहता है जिस पे हम कैंडल जलाते हैं, या फिर कोई ऑफरिंग्स दें गॉड को, जैसे फल फ्रूट्स हो गया या फिर कुछ भी दे ऑफरिंग, तो उसी को कहते हैं अल्टर। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अल्टीट्यूड। अल्टीट्यूड मतलब होता है ऊंचाई, तो कह सकते हैं the height above sea level.
समुद्र के तल से जो ऊंचाई होती है उसी को कहते हैं एल्टीट्यूड। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अल्ट्रुइस्ट। अल्ट्रुइस्ट मतलब होता है परोपकारी, जो परोपकार करे, चैरिटी दे, डोनेशन दे, तो ऐसे लोगों को कह सकते हैं अल्ट्रुइस्ट, परोपकारी। Someone who makes charitable donations intended to increase human wellbeing, जो कि मानव भलाई के लिए चैरिटी देता हो, डोनेशन देता हो, अल्ट्रुइस्ट होते हैं, परोपकारी होते हैं। इनको बोल सकते हैं फिलेंथ्रोपिस्ट बोल सकते हैं, गिवर। अब देख सकते हैं फिगर में कैसे ये लड़की, ये भींग रहा था पर्सन, तो इसको अपना छाता शेयर कर रही है, तो ऐसे करके आप याद कर सकते हो। नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट ईडियम एंड फ्रेजेस का सेक्शन आ गया, जिसमें ईडियम है a fire in someone's belly, जोश से भरा हुआ, जिसका मतलब होता है मतलब किसी के पेट में आग लग रही है फिर भी उसे कुछ नहीं हो रहा, मतलब बहुत जोशीला इंसान है, आग लग रही है फिर भी वो अपना काम करे जा रहा है, तो बहुत ही जोशीला होगा, जोश से भरा हुआ। One who is energetic and enthusiastic about something, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं। Next a fish out of water, असहज परिस्थिति। अगर आप मछली को पानी से निकाल दोगे तो क्या होगा, उसका लिए अनफैमिलियर सिचुएशन होगा, तो हो सकता है उसका डेथ हो जाए। तो इसीलिए कहते हैं a fish out of water का मतलब होता है an uncomfortable position in unfamiliar circumstances, मतलब कि असहज परिस्थिति हो जो उसके अनुकूल न हो। देख सकते हैं when he moved to big city first time he was feeling like fish out of water. उसके लिए एक कॉमन नहीं था, उसके लिए वो परिचित नहीं थी जगह, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है a flying visit. Flying visit मतलब होता है संक्षिप्त भेंट, अ वेरी शॉर्ट विजिट, बहुत ही छोटा विजिट। अगर आप उड़ते उड़ते किसी से विजिट कर रहे हो तो आप ज़्यादा देर नहीं रह पाओगे वहाँ पे, आगे बढ़ जाओगे, तो मतलब छोटा सा विजिट होगा। आप देख सकते हैं इसमें ये एनिमल है, फ्लाई करते हुए जा रहा है, तो इससे विजिट किया तो ये आगे बढ़ता चला जाएगा, तो बहुत ही कम समय के लिए इन सबसे मिल पाएगा, ठीक है। तो फ्लाइंग विजिट होता है संक्षिप्त भेंट। नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है अ फुल्स पैराडाइज, हवाई महल, संभावित परेशानी नहीं जानने पर खुशी की स्थिति। हवा हवाई हवा महल बना रहा है, वही होगा फुल्स पैराडाइज, मूर्खों का अगर स्वर्ग कहा जाए, मूर्खों के लिए जो स्वर्ग होता है हवाई महल बनाना। Being happy for foolish reason, कोई भी मूर्ख वाली रीजन होगी, किसी भी रीजन के लिए बहुत खुश हो जाना। A state of happiness based on persons not knowing about potential trouble, जो ट्रबल होने वाली है उसके बारे में बिना जाने खुश हो सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे कपल है, इसे पता नहीं है कि इसकी गर्लफ्रेंड इसको धोखा दे रही है, फिर भी बेचारा बहुत खुश है, ठीक है। तो ऐसा आप याद कर सकते हो। नेक्स्ट नेक्स्ट है अ जेंटलमैन एट लार्ज, मतलब बेरोजगार आदमी, कोई सभ्य व्यक्ति। लार्ज मतलब बहुत बड़ा होता है, तो ऐसा ऐसे याद कर सकते हो कि कोई सभ्य व्यक्ति उसके पास बहुत टाइम ही टाइम, लार्ज है, टाइम है मतलब बेरोजगार है, कोई कुछ भी काम दे रहा है कर दे रहा है, उसके पास टाइम है, वो कुछ करता ही नहीं, रोजगार ही नहीं, बेरोजगार है तो उसके पास बहुत समय होगा, तो इसलिए कहते हैं a gentleman at large. A man without a job, ऐसा व्यक्ति जिसके पास कोई जॉब नहीं हो। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा आ गया पेंडोरा बॉक्स, भानुमति का पिटारा, जिसमें आपको पता है कि हम रूल्स ग्रामर्स के इंपॉर्टेंट रूल्स डिस्कस करते हैं। हंड्रेड गोल्डन रूल्स हैं english grammar के for error detection and sentence improvement, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं अभी सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की। आज हमारा क्लास एट है तो रूल नंबर एट भी है। तो रूल नंबर एट कह रहा है कि कुछ नाउन होते हैं जो दिखते सिंगुलर में है लेकिन होते प्लूरल है, और कुछ ऐसे होते हैं जो प्लूरल दिखते हैं पर लेते सिंगुलर वर्ब है। तो एग्जाम्पल से देख सकते हैं, मैथमेटिक्स, ये सब्जेक्ट की बात कर रहा है, ये प्लूरल दिख रहा है पर होंगे ये सिंगुलर, तो ये सिंगुलर वर्ब लेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हो जाएगा, करेक्ट होगा, mathematics is a branch of study in every school. ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर का सेशन है, इसमें हम बात करेंगे आज सेकेंड दिसंबर शिफ्ट फोर्थ के क्वेश्चंस की, vocab की सारी क्वेश्चंस की। तो आपको दस सेकेंड मिलेंगे इन क्वेश्चन के आंसर करने के लिए। चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है। आप, आपको बताना है Synonyms वर्ड का रिमोर्स का, और चार ऑप्शन है रिपेंटेंस, स्लो, लिबरेट, एफिनिटी। तो चलिए आपका टाइम अप हो गया है। आप लोगों ने अभी तक आंसर दे ही दिया होगा कि इसका जो करेक्ट आंसर होगा रिमोर्स का होगा वो होगा रिपेंटेंस। Synonyms है तो रिमोर्स और रिपेंटेंस सेम मीनिंग है, जिसका मतलब होता है गलती करने का दुख। रिमोर्स मतलब गलती करने का दुख, कोई गलती कर दी उसका जो दुख होगा ना गलती करने का, उसी को बोलते हैं रिमोर्स, गलती करने का दुख, वह दुख जो गलती करने के बाद हो, इसको आप गिल्ट भी बोल सकते हैं, है ना। स्लो मतलब धीमा। लिबरेट की बात करें तो क्या होता है, फ्री करना, किसी चीज को रिलीज करना, मुक्त करना। एफिनिटी मतलब होता है लगाव। कल ही आपको बताया था, अगर आपने देखा होगा प्रीवियस सेशन तो उसमें एफिनिटी के बताया था कि एफिनिटी मतलब लगाव, मेल, कोहेजन, एबटमेंट, ये सब सारे वर्ड्स मैंने वहां पे कराए हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा Antonyms बताना है प्रिसाइज का। आप हेल्प ले सकते हो इस सेंटेंस का ताकि आपको इजी हो जाए इसके Antonyms ढूंढने में। चार ऑप्शन है, कॉम्प्लिकेटेड, इनविटेबल, रफ, एडुकेट। तो चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया, आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा क्योंकि ये बहुत इजी क्वेश्चन है। और इसके सही आंसर की बात करें प्रिसाइज का, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रफ। ठीक है, तो बात करें प्रिसाइज होता क्या है। प्रिसाइज मतलब होता है जो कि क्लियर हो, एग्जैक्ट हो, एरर फ्री हो, उसी को बोलते हैं प्रिसाइज। चलिए, कॉम्प्लिकेटेड होता है जटिल, कोई भी चीज़ कॉम्प्लिकेटेड होगा जटिल होगा। इनएविटेबल की बात कर ले तो जिसे घटित होने से रोका न जा सके, ठीक है, जो कि फिक्स्ड हो, फेटेड हो, सर्टेन हो, बोल सकते हैं फेटेड, जो कि किस्मत में लिखा है उसको घटित होने से आप रोक नहीं सकते हैं, ठीक है, सर्टेन। रफ मतलब होता है खुरदरा, ठीक है, एंटोनिम्स बताना था। स्पष्ट और सही होगा, मतलब कि बहुत ही प्रिसाइज है, एग्जैक्ट है, एरर फ्री है, तो रफ होगा इसके एंटोनिम्स। एडिक्वेट मतलब आपको पता है पर्याप्त होता है, इनफ, एम्पल, अपोजिट बोल सकते हैं। नेक्स्ट की बात कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे वन वर्ड सब्सटीट्यूट पूछा है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, और आपका टाइम स्टार्ट हो चुका है। और स्पीच मेड विदाउट प्रिपरेशन, ऐसा स्पीच जो जिसके लिए कोई प्रिपरेशन ना करना पड़े। आप लोगों ने स्कूल कॉलेज में किया होगा, ये कंपटीशन होती है तो आपको पता है इसका सही आंसर होगा एक्सटेम्पोर। आप लोगों ने पार्टिसिपेट किया होगा एक्सटेम्पोर में। एट रैंडम आपको बोला जाता है कि टॉपिक मिला है, बिना फर्दर प्रिपरेशन के आपको पाँच मिनट दस मिनट देता है और बोलते हैं कि इस पर आपको स्पीच देना है, तो एक्सटेम्पोर आप लोगों ने जानते ही होंगे। और बात करें रेटोरिक की, रेटोरिक होता है to study and use of written, spoken and visual language. मैं लिख देता हूँ the study and use of written, written, spoken and visual, and visual language, language, language. ठीक है, यहाँ पे एरर हो गया, आप इसको करेक्ट कर लेंगे। डेलिबरेशन का मतलब क्या होता है? तो discuss about something in detail, कोई भी विषय को, कोई भी चीज़ को, ऑब्जेक्ट या कोई भी थिंग्स हो, उसको डिटेल में डिस्कस करना ही डेलिबरेशन कहलाता है। स्पॉन्टेनियस आपको पता है, डन और हैपनिंग सडनली, जो अचानक हो जाए, स्पॉन्टेनियस। ठीक है, नेक्स्ट की बात कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है ईडियम बताना है, टू स्मेल अ रैट। बहुत ही आसान ईडियम है, बहुत बार आ भी चुका है ssc में, रिपीट भी है, बार बार रिपीट होता है और इजी भी है, तो आपके लिए इजी है। आप आंसर कर चुके होंगे अभी तक, तो पर्याप्त समय था आपके लिए दस सेकेंड। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा to have reason to suspect, मतलब चूहे को सूंघ लेना, मतलब आपके पास कोई रीजन है कि आप किसी पे शक कर रहे हो। क्यों कर रहे हो शक? क्योंकि आपके पास रीजन है। टू स्मेल और रैट का मतलब होता है to have reason to suspect. Okay, next की बात कर लें।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन एंटोनिम्स पूछा है, इस शब्द का लेफ्ट का एंटोनिम्स बताना है आपको। चार ऑप्शन है, स्टेड, फिनिश्ड, राइट, प्रेजेंट। तो अभी तक आप लोग बता चुके होंगे कि इसका राइट आंसर क्या होगा, फिनिश्ड। लेफ्ट मतलब होता है बचा हुआ, जो भी चीज़ बचा हो उसको लेफ्ट बोलते हैं। स्टेड मतलब ठहरा हुआ, रुका हुआ, फिनिश्ड खत्म, राइट मतलब सही चीज़, प्रेजेंट मतलब उपस्थित। ये सब इजी वर्ड है, आप लोग कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट हमारा है एंटोनिम्स बताना आपको पोलाइट का, रूड, सिविल, डिसेंट, सोबर। ये सबसे इजी क्वेश्चन है आज का, सबने आंसर कर दिया होगा। दस सेकेंड मेरे लिए मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा हो गया था इस क्वेश्चन के लिए। तो चलिए, आप सभी को पता है इसका जो सही आंसर होगा वो होगा रूड। पोलाइट मतलब क्या होता है, नर्म, सिविल बोल सकते हैं, वेल मैनर बोल सकते हैं, कोर्टियस बोल सकते हैं, ठीक है। पोलाइट का ही सिनोनिम्स हो गया सिविल। रूड होता है अशिष्ट, impolite, ill manner, insolent. Decent मतलब होता है उचित, जो फेयर हो, रिजनेबल हो, उसी को बोलते हैं डिसेंट। सॉवर की बात कर ले तो सॉवर मतलब होता है सौम्य या गंभीर बोल सकते हैं, इसको बोल सकते हैं सौम्य या फिर बोल सकते हैं गंभीर, कोई भी चीज़ बहुत गंभीर हो, ठीक है। इसको बोल सकते हैं क्लियर हेडेड। इसके सिनोनिम्स की बात कर ले तो बोल सकते हैं क्लियर हेडेड, जिसका हेड क्लियर हो, मतलब सब कुछ पहले से डिसाइडेड हो, एकदम सौम्य हो, गंभीर हो, सब डिसाइड करके करता है कोई भी चीज़, ठीक है। नेक्स्ट बात कर ले तो आज के लिए बस इतना ही। आपका आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें जिनको vocab पढ़ना हो और ग्रामर के रूल्स भी जानने हो Mnemonics के साथ। और आप लोग क्या-क्या Mnemonics बना पाते हो वो भी कमेंट में ज़रूर करें, और आपके कितने सही हुए हैं क्वेश्चन ये बताना ना भूलें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।